अब मैं ठाणे कोंकण बढ़ रहा हूं। ठाणे कोंकण का मतलब एक लाइन में बता दिए सर, किसके प्रभाव वाला इलाका है?
ये एकनाथ शिंदे के प्रभाव वाला
चलिए
शिंदे का
इलाका है।
साहब, तो ये सीएम शिंदे की परीक्षा परीक्षा वाली सीटें जो वहां पर हम आ जाते हैं।
हाँ शिवसेना वो आप
पालघर की सीट मुंबई के नजदीक की सीट है, भिवंडी पालघर की सीट शिवसेना की सीट थी, फिलहाल शिंदे गुट के पास है सीट।
शिवसेना की शिवसेना भिवंडी bjp
भिवंडी यहां से कपिल पाटिल सांसद हैं, कपिल पाटिल ने कांग्रेस को हराया था पौने दो लाख वोट से, ये bjp की सीट है।
पाटिल मंत्री रहे मंत्री बिल्कुल bjp.
तो पहली सीट शिंदे की सीट, भिवंडी bjp की सीट। तीसरी कल्याण की सीट है, शिवसेना का मजबूत किला था ये।
श्रीकांत शिंदे एकनाथ शिंदे के बेटे सांसद है।
श्रीकांत शिंदे है ना यहाँ पर।
ये तो यहां तो श्रीका, यहां तो एकनाथ शिंदे के बेटे श्रीकांत शिंदे वो सांसद हैं, सेफ सीट उनके लिए हो गई।
एकनाथ शिंदे का बेटे श्रीकांत शिंदे सांसद राजन विचारे शिवसेना।
रायगढ़ में सुनील तटकरे,
नहीं, ठाणे में राजन विचारे,
नहीं ठाणे
ठाणे
राजन विचारे शिवसेना,
नहीं नहीं मैं ठाणे, अच्छा सॉरी ठाणे,
आप ठाणे पकड़ रहे हैं।
ठाणे में राजन विचारे शिवसेना उद्धव ठाकरे के साथ है ये।
ये उद्धव ठाकरे की सीट है, लेकिन ये इस बार इस बार इस बार एकनाथ शिंदे निकालेंगे सीट की बता रहे।
हाँ, उद्धव ठाकरे के। लेकिन इस बार इस इस बार ख, हाँ, इस बार खबर यह है कि श्रीकांत शिंदे ठाणे से लड़ेंगे और कल्याण की सीट है वो भारतीय जनता पार्टी को जाएगी।
रायगढ़ की सीट, रायगढ़ की सीट पर बता दें आपको,
ये शिवसेना और एनसीपी के लड़ाई की सीट है और यह
एनसीपी के प्रदेश अध्यक्ष सुनील तटकरे
सुनील तटकरे के पास है,
तड़करे इन्होंने देखिए
वो यहां से, एनसीपी मतलब
अजीत पवार के पास है अभी।
इन्होंने अनंत गीते को हराया था।
अजीत पवार
अनंत गीते काफी पावरफुल लीडर माने जाते हैं।
उन तो ये तो टूट करके इधर ही आ गई, एनडीए में ही आ गई, तो ये भी उनके पास है।
हाँ।
अब मावल की सीट की अगर हम लोग बात कर रहे हैं, आ, मावल की सीट जो है ये दो बार से शिवसेना के श्रीरंग बारने यहां से सांसद हैं और इन्होंने पार्थ पवार को दो लाख पंद्रह हजार वोट से हराया था।
अजीत पवार के बेटे को हराया था,
मैं देखिए
पार्थ पवार मतलब अजीत पवार के बेटे, उनको हराया था।
अजीत पवार के बेटे।
अब तो सब एक ही तरफ आ गए ना, अब सारे एक ही तरफ आ गए।
नहीं, पर रायगढ़ में जो अनंत गीते हैं रायगढ़ में, वो उद्धव के साथ हैं। अगर आप ध्यान देंगे तो ये लड़ाई इतनी आसान नहीं होगी। और ऐसा भी नहीं है कि हमेशा जो है वहाँ पे एनसीपी जीती है, वहाँ पे पहले जो है अनंत गीते जीते थे, उसके बाद
चलिए एक सीट हरे रंग में दिखाई दे रही है मुझे, रत्नागिरी सिंधुदुर्ग, ये दो बार से शिवसेना के पास है। विनायक राउत सांसद हैं यहां से और विनायक राउत ने maharashtra के पूर्व सीएम नारायण राणे के बेटे नीलेश राणे को लगभग पौने दो लाख वोट से हराया था। एक हरी सीट मुझे दिखाई दी है। तो पूरे कोंकण में, ठाणे कोंकण की सात सीटों में से एक सीट इंडिया गठबंधन को जाती दिखाई दे रही है, बाकी छह सीटें जो हैं वो एनडीए के पास जाती हुई दिखाई दे रही है। ओवरऑल स्कोर हमने 48 में से सैंतालीस सीटों का सर्वे आपको दिखा दिया, केवल 10 सीटें बची हैं maharashtra की और bjp पहुंच गई है, एनडीए पहुंच गया उनतीस पर, इंडिया गठबंधन पहुंच गया आठ पर।
आठ हो गए सैंतीस सीटों
इंडिया गठबंधन ने ऑलरेडी 2019 से बेहतर परफॉर्मेंस दिखा दी है सर्वे के अंदर। सर्वे के अंदर बेहतर परफॉर्मेंस 2019 से इंडिया गठबंधन की, यानी कि एनडीए को कुछ नुकसान हो रहा है। उस नुकसान की आगे 10 सीटों में कितनी भरपाई कर पाती है bjp और उसके सहयोगी, ये हमको जो है देखना पड़ेगा। ये आपके सामने सर्वे, कोंकण का सर्वे, ठाणे और कोंकण की ये सात सीटें हैं जिनका जिक्र हमने आपके सामने किया।
सौरभ, जब हम जब कोंकण की बात करते हैं ना तो शिवसेना के प्रभाव वाला इलाका है, तो हम अगर ये मान लेंगे कि सिर्फ एकनाथ शिंदे के प्रभाव वाला इलाका है तो ये सही नहीं होगा। वो दोनों के प्रभाव वाला इलाका है, ठाणे और कोंकण, तो दोनों के अपने अपने जो है वहाँ पे स्ट्रेंथ है।
ठाणे और ठाणे कोंकण दोनों, ठाणे और कोंकण।
सर ठाणे, ठाणे का मैं बता देना चाहता हूँ, ठाणे बीएमसी में 67 कॉर्पोरेटर थे, 67 में से छाछठ कॉर्पोरेटर एकनाथ शिंदे के साथ चले गए। वही कल्याण का रहा है, कल्याण के जितने कॉर्पोरेटर थे शत प्रतिशत एकनाथ शिंदे के साथ चले गए।